So hello guys welcome back to my channel so आज हम सीखने वाले हैं डार्क ग्लिटरी आइज़ कैसे करते हैं। तो हम अपने बेस से स्टार्ट कर रहे हैं। आपको पता है कि मैं अपना मेकअप में सबसे पहले बेस करता हूँ। सबसे पहला स्टेप जो हमारा मेकअप करने से सी सबसे पहला होता है सी टी एम सबसे स्टार्ट विद क्लींजिंग क्लींजिंग हमने अपने रियो हब से करी है, अच्छे से फेस को क्लीन करा है मसाज करा है अराउंड द नोज़ आपको अच्छे से करना है सो that आपकी स्किन पे से जो डर्ट है पॉल्यूशन है या डेड स्किन है, वो अच्छे से रिमूव हो जाए। ठीक है? मैं हल्का सा इस पर थोड़ा सा क्लींजर करने के बाद थोड़ा स्प्रे करता हूँ। आप, मैंने रोज़ वाटर स्प्रे करा है, आप वाटर स्प्रे भी कर सकते हो उस पर और फिर उसको मैंने अपने टिश्यू से वेट वाइप से अच्छे से रिमूव कर दिया। आ, क्या था कि हमारे क्लाइंट के आईब्रोज़ के थोड़े से नीचे से उसके लिड पे हेयर्स विजिबल थे तो मैंने अपना आईब्रो ट्रिमर से उसको अच्छे से क्लीन करा है सो दैट आईब्रोज नीट लगे और एक अच्छा लुक आए हमारे मेकअप का। ठीक है? आपके पास एक अपना आईब्रो ट्रिमर होना ही चाहिए ताकि आप अगर इन केस अगर आपकी आई क्लाइंट की आईब्रो नहीं बनी हुई या कोई एक्स्ट्रा ग्रोथ है तो आप उसको रिमूव कर सको। ठीक है? फिर उसके बाद हमने अपना वाटर बेस्ड मॉइस्चराइज़र अप्लाई करा है। I guess मेरा जो टोनर वाला स्टेप है वो स्किप हो गया था। पहले मैंने टोनर करा, उसको सुखा मतलब ड्राई करा फ़ैन से, फिर मैंने अपना वाटर बेस अप्लाई करा है। पूरे नेक पे फेस पे अच्छे से अप्लाई करा है ऑल ओवर ठीक है, आपको ये ध्यान रखना है कि आपको वाटर बेस के बाद जब भी मॉइस्चराइज़र अप्लाई करोगे, आपका वाटर बेस अच्छे से ड्राई हो चुका हो स्किन में पेनिट्रेट हो गया हो, तभी आपको उसके बाद अपना मॉइस्चराइज़र अप्लाई करना है। मैंने अपना मॉइस्चराइज़र जो अप्लाई करा है रियो हब का करा है, जो कि नॉर्मल टू ड्राई स्किन के लिए सबसे बेस्ट है। मैंने इसकी आज काफ़ी सॉरी नॉर्मल स्किन के लिए बेस्ट है है ना? और इसको आप इसको आप अच्छे से अप्लाई करना है सर्कुलर मोशन में अपने अराउंड द चिन और फिर उसके बाद जो मैंने देखा कि क्लाइंट्स के काफ़ी स्किन पे अनइवननेस थी अराउंड द नोज़ और नोज़ पे काफ़ी अनइवननेस थी तो मैंने उस पर पोर फिलर अप्लाई करा है सो दैट वो जो हमारा अनइवननेस है वो थोड़ी स्मूथ हो सके। ठीक है, आज हम अपना करेक्शन ऑरेंज करेक्टर की से ना करते हुए हमने अपना डार्क कंसीलर यूज़ करा है। डार्क कंसीलर जो है ये हमारा है फॉरएवर फिफ्टी टू का ज़ीरो ज़ीरो एट शेड नंबर। ठीक है, हमने ऑल ओवर हमारे पास दो मेथड जैसे मैंने बताया हमारे पास दो मेथड्स होते हैं color correction के। आप या डार्क कंसीलर से कर सकते हो या आप अपना ऑरेंज करेक्टर यूज़ कर सकते हो। ठीक है, आज हमने, आपने देखा होगा जैसे कि आपने बाकी ट्यूटोरियल्स में मैं ऑरेंज करेक्टर यूज़ करता हूँ, पर आज मैंने अपने स्टूडेंट्स को करके दिखाने के लिए डार्क कंसीलर यूज़ करा है। देखो मैंने इधर बताया भी है पैलेट में कि आप ऑरेंज करेक्टर भी यूज़ कर सकते हो उसकी जगह पे, राइट। और दोनों का रिजल्ट सेम आता है, बट आपको ये ध्यान रखना है कि आपको डार्क लेना है, आपको लाइट शेड नहीं लेना है क्लाइंट के स्किन टोन से। उसके बाद मैंने उसको अच्छे से ब्लेंड कर लिया छोटे ब्यूटी ब्लेंडर से, पूरे फेस पे, अंडर आइज पे, फोरहेड पे, चिन पे, नेक पे अच्छे से। आपको जैसे पता होगा नेक पे हमें अपना जब भी कुछ भी प्रोडक्ट अप्लाई करते हैं उसको ड्रैग करते हैं ब्यूटी ब्लेंडर से, डैब नहीं करते हैं। अब मैंने अपने आ, ये सॉरी डर्मा यूज़ करा है, डर्मा न्यूट्रलाइज करने के लिए कि एक पतली सी लेयर आ जाए हमारे स्किन पे इवननेस के लिए। आप चाहो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हो, क्योंकि न्यूट्रलाइज हम कब करते हैं, जब हमें ऑरेंज कैरेक्टर अप्लाई करा होता है, फेस को न्यूट्रलाइजिंग की नीड होती है एक इवन बेस करने के लिए। आप इस स्टेप पे आप स्किप भी कर सकते थे, ठीक है। आप मैंने इसको अच्छे से नेक पे और पूरा अप्लाई करा है। अब मैं जो फाउंडेशन यूज़ कर रहा हूँ हुडा ब्यूटी का, मैं शेड चेक कर रहा हूँ। शेड हमारा जो था वो शेड था थ्री वन ज़ीरो अमरेती, और मैंने पूरे फेस पे अच्छे से लगाया है। अभी थोड़ा सा ये आपको थोड़ा फेयर लगेगा, बट ये कुछ देर में आपका सेटल हो जाएगा, स्किन के साथ मर्ज हो जाएगा अच्छे से, ठीक है। मैंने अच्छे से ब्यूटी पैलेट पे अपना स्प्रेड करके ब्यूटी ब्लेंडर से ब्लेंड कर रहा हूँ, ऑल ओवर फेस नेक पे ब्लेंड कर दिया, ठीक है। हुडा हमारा एक ऐसा फाउंडेशन है जो कि काफ़ी ड्राई फाउंडेशन है, तो आपको ध्यान रखना है कि आप उसे क्विकली ब्लेंड करो स्पीडली। आपको उसको लगा के बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है, आपको उसको जल्दी से ब्लेंड कर देना है ताकि आपका वो ड्राई ना हो। अब हमने हाईलाइटिंग के लिए कंसीलर यूज़ करा है, अपना लॉरियल इनफेलिबल कंसीलर यूज़ करा है। इसकी काफ़ी अच्छा कवरेज देता है। ये आपका टाट कंसीलर जो आते हैं हमारे आ, उसका बहुत परफेक्ट सब्सिट्यूट है, ड्यूप आप कह सकते हो, उसका बहुत अच्छा ड्यूप है रीजनेबल रेंज में, ठीक है। इसके हमारे पास इंडिया में ओनली तीन थ्री शेड्स आते हैं, तो आप नायका पे चेक कर सकते हो, ठीक है। मैंने हाईलाइट कंसीलर हाईलाइटिंग करने के बाद उसको अच्छे से ब्लेंड कर दिया है फेस पे। अब हम आ रहे हैं अपने ब्लशर पे। ब्लशर मैं यूज़ कर रहा हूँ क्रीम क्रीम ब्लशर यूज़ कर रहा हूँ फेरो रोशे का। हम ब्लशर इसलिए यूज़ करते हैं क्रीम वाला ताकि एक नेचुरल फिनिश आ सके ब्लश की, प्लस ये थोड़ा हमारा ब्लश जो है लॉन्ग लास्टिंग हो सके, राइट गाइस। ये सारी चीज़ें हम अपनी बहुत अपने जो हमारा मास्टर कोर्स होता है वन मंथ का, उसमें बहुत अच्छे से डिटेल में बताते हैं एक एक चीज़, एक एक स्टेप, आपको कब कौन सा प्रोडक्ट यूज़ करना है, किस स्किन टाइप पे कैसा प्रोडक्ट यूज़ करना है, पूरी डिटेल में बताते हैं। जो हमारा न्यू कोर्स आ रहा है वो ट्वेंटी सिक्स सितंबर से स्टार्ट हो रहा है, हेयर एंड मेकअप दोनों आपका वन मंथ का कोर्स है जो कि हमारा शालीमार बाग दिल्ली में है। आप गाइज आप मेरे को डीएम कर सकते हो, आ, मेरी जो Instagram आईडी है Deepak Jain Makeup, आप उस पर मेरे को डीएम कर सकते हो और मेरे जो अपकमिंग कोर्स है आप उसकी डिटेल मेरे से ले सकते हो, राइट। हमने अपनी बेकिंग कर ली, अपने पहले बेकिंग करने से पहले फिक्सर लगाया था फॉरएवर फिफ्टी टू का, उसके बाद हमने बेकिंग करी, पाउडर सेट करा ऑल ओवर द फेस. जो मैंने ऑब्वियसली हमें अब हम मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि कब हमें अपना वाइट शेड का ट्रांसपेरेंट पाउडर यूज़ करना है, कब हमें बनाना ब्रेड यूज़ करना है येलो शेड का। मैंने इन पे बनाना ब्रेड यूज़ करा है और अच्छे से मैंने अब आई मैजिक की पैलेट से इनको ब्लशर दिया है।
अब मैंने ब्लशर अप्लाई करा है चीक्स पे, एप्पल पे, अच्छे से चिन पर, ठीक है। आप देख रहे हो कि ब्लशर लगाते ही एक हमारा जो मेकअप है, बेस है, उसका अलग ही बहुत अच्छा सा लुक आ गया है। और आपको पता है मैं एक्स्ट्रा कवरेज के लिए कॉम्पैक्ट भी यूज़ करता हूँ अपना। आपको कॉम्पैक्ट यूज़ करना चाहिए अपना बेकिंग के बाद। कॉम्पैक्ट से हमारा क्या रहता है कि जो मैं कॉम्पैक्ट यूज़ कर रहा हूँ स्टूडियो फिक्स मैक का शेड हमारा एन सी फोर्टी वन, ये क्या करता है कि आपका एक एक्स्ट्रा कवरेज दे देता है फेस पे, राइट। और अब मैं अपना आईब्रोज़ कर रहे हैं, मेरे को आईब्रोज़ थोड़ी शार्प करनी थी, हमारी क्लाइंट की जो डिमांड थी वो कह रहे, उनका कहना था कि मेरे को थोड़ी शार्प आईब्रोज़ चाहिए, तो हमने जेल आईब्रो फिलर यूज़ करा है जो कि है आई मैजिक का डार्क ब्राउन शेड, राइट। अब आपको बहुत पेशेंटली आईब्रोज़ को करना है। किस किस को लगता है कि जब भी हम आईब्रोज़ करते हैं तो हम अपनी सांस रोक लेते हैं आईब्रोज़ करते टाइम, मतलब हमारे साथ ऐसा हो ही जाता है, हम कोशिश भी करें तब भी हमारी अपने आप ही सांस रुक जाती है और हम बोलना बंद कर देते हैं और आईब्रोज़ पे फोकस करते हैं, क्योंकि हमको ये डर लगता है कि हमारे आईब्रोज़ ख़राब ना हो जाए, राइट। अब हम आईज़ पे आई मेकअप स्टार्ट करते हैं। आई मेकअप करने से पहले मैंने अपना थोड़ा सा डार्क कंसीलर यूज़ करा है, हमारा फॉरएवर फिफ्टी टू का ज़ीरो ज़ीरो फाइव, दोनों लिड पे अच्छे से अप्लाई करा है मैंने। आप देख सकते हो आईब्रोज़ की शेप कितनी प्यारी लग रही है हमारी। और इसके बाद मैंने पहले ब्लैक काजल स्मर्ज करा है, अप्लाई करा है अपनी लैश लाइन पे, और उसको मैंने ब्लेंड कर दूंगा पेंसिल ब्रश से, अच्छे से इसको ब्लेंड कर दिया, ऊपर ऊपर थोड़ा अच्छे से ब्लेंड कर दिया, दोनों साइड में इन्हें ब्लेंड कर लूँगा। उसके बाद मैं अपना अप्लाई करूँगा ब्राउन पेंसिल, जो कि हमारी है फॉरएवर फिफ्टी टू की। ब्राउन पेंसिल अप्लाई करूँगा ताकि मेरे को थोड़ा ओम्ब्रे इफेक्ट बनाना था। पहले मैंने ब्लैक यूज़ करा, अब फिर मैं ब्राउन यूज़ करूँगा इसके बाद, राइट। हाँ, आई मेरे को लगता है कि शायद वो जो हमारा स्टेप था ब्राउन पेंसिल का वो स्किप हो गया। और ठीक है, ब्राउन पेंसिल से ही मैंने आउटर बनाया था। इनका जो आउटर आप देख रहे हो, एक जो आउटर आ रहा है वो मैंने ब्राउन पेंसिल से ही करा था। अब मैंने थोड़ा लाइट शेड से लेके ट्रांजिशन बनाया है एक, और थोड़ा ब्लैक को और एनहेंस करने के लिए मैंने स्मॉल फ्लफ़ी ब्रश पे ब्लैक ब्लैक शेडो लेके उसको डिपॉजिट करा है थोड़ा सा लिड पे अच्छे से, ताकि आप देख सकते हो कि हमारा कॉर्नर्स कितने अच्छे लग रहे हैं, हमारी आइज़ कितनी अच्छी लग रही है। इसके बाद जो हम करेंगे ब्लेंडिंग हमारी सबसे अच्छी होनी चाहिए आई मेकअप में। मेकअप में ब्लेंडिंग ही सब कुछ होता है। अगर आपकी ब्लेंडिंग अच्छी नहीं है तो आपका मेकअप बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग सकता कभी भी। फिर मैंने इसमें एक बाद एक कॉपरिश और ब्लैकिश कलर की शिमर शेड यूज़ करा है अपना, दोनों लिड पे अच्छे से अप्लाई करा है। आ, जैसे कि मैंने आपको बताया हुआ कि जब भी हम ग्लिटर अप्लाई करते हैं तो हमको एक अपना नीचे शिमर बेस देना ही है। शिमर बेस बिना दिए आप अपनी ग्लिटर लगाओगे तो आपका बिल्कुल भी अच्छा रिजल्ट इफेक्ट नहीं आएगा।
जितना आपका शिमर लगा के आएगा राइट और इसके बाद हम अपना लाइनर मैं बड़ा कंफ्यूज था लाइनर दूँ ना दूँ तो मैंने लाइनर फाइनली नहीं दिया। ठीक है, अब मेरा I guess glitter वाला स्टेप भी स्किप हो गया है। ग्लिटर जो मैंने यूज़ करी है, मैंने एक ये कॉपरिश और एक अपनी सिल्वर ग्लिटर दो मिक्स करके अप्लाई करी है। राइट तो हमने पहले टू वे जेल लगाया, फिर अपनी ग्लिटर अप्लाई करी, उसके बाद मैंने उसको पेस्ट कर दिया अपनी ग्लिटर को। ग्लिटर लगाने का हमारा स्टेप वही था, बस इसमें यही डिफरेंस है कि मैंने दो ग्लिटर्स को मिक्स करके लगाया है। राइट अब मैं थोड़ा सा अपनी लैश लाइन को एनहेंस करने के लिए ब्लैक शेडो यूज़ कर रहा हूँ अपनी लैश पे ही ओनली ठीक है? और गाइज़ आप मेरे को Instagram पे फॉलो कर सकते हो। मेरे Instagram पे दो पेजेस हैं, Deepak Jain makeup and Deepak Jain makeup studio right आप मेरे को दोनों पे फॉलो कर सकते हो। मैं काफ़ी टिप्स एंड ट्रिक्स बताता रहता हूँ और जो भी हमारे अपकमिंग कोर्स होते हैं ऑनलाइन ऑफलाइन उन सब की डिटेल्स भी आपको मेरे Instagram पेजेस से इजीली मिल सकती है। राइट और जो भी इन मेकअप्स की आपको पिक्चर्स देखनी होती हैं, देखनी हो तो आप मेरे को Instagram पे फॉलो कर सकते हो। और कोई भी नई वीडियो सब कुछ जो होता है, उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मैं अपने Instagram पे देता हूँ राइट अब मैं अंडर हम लोअर लैश कर रहे हैं। लोअर लैश के लिए मैंने अपनी वही फॉरएवर की पैलेट यूज़ करी है। पहले मैंने लाइट शेड से स्टार्ट करा। ट्रांजिशन शेड जो हमने अपना अपना आईज़ पे दिया था, वही हमने लोअर लैश पे दिया है। और थोड़ा सा मैंने अपना काजल ब्लेंड करा है लोअर लैश पे, क्योंकि मेरे को थोड़ी सी आईज़ को इंटेंस दिखाना था, क्योंकि ये हमारा कॉकटेल लुक है राइट मैंने फिर इसको अपने छोटे वाले पॉइंटेड ब्लैक ब्लेंडिंग ब्रश से ब्लेंड कर दिया काजल को और उसको अच्छे से सेट कर दिया ब्लैक शेडो से राइट अब इनर कॉर्नर पे हम हल्की सी शिमर वो इनर कॉर्नर पे हमने अपनी शिमर शेड अप्लाई करा है जो इनके एग्जैक्ट गाउन में था right inner shadow inner corners पे आपको ये मैंने इसलिए लगाया है ताकि लुक थोड़ा और एनहेंस हो जाए और आईज ओपन अप लगे। ठीक है, उसके बाद हमने अपना मस्कारा लैशेस अप्लाई करी राइट और I don't know कि मेरे मतलब जब मैं ये क्लास में लुक करा रहा था तो कौन रिकॉर्ड कर रहा था और जिसने कितने सारे स्टेप स्किप करे मैं आगे जब भी अपना कोई भी मेकअप लुक रिकॉर्ड करवाऊँगा तो मैं ध्यान रखूँगा कि हमारा कोई भी स्टेप स्किप ना हो राइट उसके बाद हमने पहले जैसे आपको पता है कि जब भी मैं हाइलाइटर लगाता हूँ उससे पहले हम फिक्सर अप्लाई करते हैं, उसको सेमी ड्राई करते हैं, फिर ही अपना हाइलाइटर अप्लाई करते हैं। मैं सॉफ्ट एंड जेंटल यूज़ कर रहा हूँ। ठीक है, ये सबसे बेस्ट हाइलाइटर है, ये आपके कोई भी skin mostly mostly skin tone पे चला जाता है, बस एक डीपर डार्क जो होते हैं उन स्किन टोन पे नहीं जाएगा आपका, उन पे ये वाइट लगेगा राइट और बाकी आपके कोई भी स्किन टोन हो सब पे बहुत अच्छे अच्छा लगता है और काफ़ी सटल लुक देता है।
राइट अब मैंने इनके चीक बोन्स पे नोज़ ब्रिज पे फोरहेड पे लिप्स पे चिन पे अच्छे से अप्लाई करा हाइलाइटर और उसके बाद मैंने एक हाइलाइटर और यूज़ करा फेंटी ब्यूटी का, जो कि मैंने जस्ट एक थोड़ा एनहेंस करने के लिए लुक करा था। राइट अब हम अपना लिप शेड लगा रहे हैं। लिप्स करने से पहले हम अपना लिप्स को लिप लाइन कर रहे हैं पेंसिल से और अपना लिप शेड देंगे। जो हमारा लिप शेड है, ये फेसेस कनाडा का है। ठीक है, हमारे क्लाइंट को थोड़ा मेहरूनिश और डार्क शेड चाहिए था। और वैसे आप इस पर न्यूड शेड लगाते हैं, न्यूड शेड बहुत अच्छा लगता। बट हमें जब भी मेकअप करना है तो क्लाइंट की प्रेफरेंस का ध्यान रखना है कि क्लाइंट को जो टेस्ट पसंद है, क्लाइंट का जो भी टेस्ट है, उसकी प्रेफरेंस है, उसी में हमको उसको ध्यान रखते ही हुए ही अप्लाई करना है चीज़ जो भी अप्लाई कर रहे हैं, लिप शेड है, आई मेकअप है, ब्लशर है, राइट। और मैं अच्छे से प्रिसाइसली लिप्स को बना रहा हूँ। आपको पता होगा कि मैं मतलब लिप्स में काफ़ी अच्छा टाइम स्पेंड करता हूँ ताकि हमारी जो लिप शेप है एकदम परफेक्ट आए, राइट। और हमारे जो क्लाइंट थी इनकी लिप्स काफ़ी थिन थे, पतले थे बिल्कुल, तो उनको काफ़ी ओवर ड्रॉ करना था मैंने, राइट। उसके बाद थोड़ा सा मैंने टचअप करा अपना डर्मा से और फ्लैट ब्रश से लिप्स को, राइट। फिर उसके बाद आप क्लोज़अप में देख सकते हो कि हमारा आइज़ का लुक कितना प्यारा आया है। और आइज़ जो लेंसेज हमने यूज़ करे हैं grey grey colour use grey shade use करा है अपना फ्रेश लुक का, राइट। इसके बाद थोड़ा सा मैंने नेक पे भी कॉम्पैक्ट दिया है ताकि हमारी नेक डार्क ना लगे। इससे पहले हमने मेकअप स्टूडियो का फाउंडेशन पॉट दिए से अपना मीडियम शेड यूज़ करा था इनकी नेक पर, और उसके बाद मैंने उसको सेट करा है अपना शेड से, कॉम्पैक्ट से। आप देख सकते हो कि हमारा आइज़ का लुक कितना प्यारा आया है ओवरऑल, और बेस भी हमारा काफ़ी अच्छा लग रहा है। ये हमारा क्लाइंट का ओवरऑल लुक था after dress, jewellery and hair style. So guys, thank you for watching my video. आप मेरे को सब्सक्राइब कर सकते हो यूट्यूब चैनल पे, और मैं ताकि और अच्छी अच्छी वीडियोस बनाऊँ और आपको दिखा सकूँ। आप मेरे को Instagram पे भी फॉलो कर सकते हो। Thank you.